नमस्कार, मैं हूं करिश्मा श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं I N S news plus. खबरों की शुरुआत करें उससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर।
toolkit मामले में दिशा की गिरफ्तारी पर सियासत आर पार, Congress समेत विपक्षी दलों ने सरकार पर किया हमला। पांच दिन की हिरासत में ली गई दिशा, साथ ही दो और लोगों के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी। बिजनौर में किसान महापंचायत में बोली प्रियंका गांधी, सरकार पर हमला बोलते हुए कहा, मोदी सरकार ने गन्ना किसानों का बकाया पूरा नहीं किया, लेकिन अपने लिए सोलह हजार करोड़ का हवाई जहाज खरीद लिया है। व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी पर सुप्रीम कोर्ट सख्त। सुप्रीम कोर्ट ने व्हाट्सएप फेसबुक को जारी किया नोटिस, कहा हमें लोगों की निजता की रक्षा करनी होगी।
क्लाइमेट activist disha ravi की toolkit मामले में गिरफ्तारी के बाद अब विपक्षी दलों ने केंद्र सरकार को निशाने पर ले लिया है। प्रियंका गांधी वाड्रा, राहुल गांधी, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत कई ऐसे नेता हैं जिन्होंने इसकी कड़ी निंदा की है। वहीं पुलिस ने दिशा को पांच दिनों के लिए हिरासत में लिया है और साथ ही दो लोग और हैं जिनके खिलाफ उन्होंने गैर जमानती वारंट भी जारी किए हैं। देखिए पूरी report।
Delhi police cyber cell ने किसानों के विरोध से संबंधित toolkit साझा करने के आरोप में इक्कीस वर्षीय जलवायु activist disha ravi को बेंगलुरु से गिरफ्तार किया। दिशा की गिरफ्तारी के बाद से विपक्षी दल लगातार सरकार पर हमलावर है। Congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी इस मसले पर ट्वीट किया, सरकार को निशाने पर लिया। Congress महासचिव प्रियंका गांधी ने अपने ट्वीट में लिखा कि डरते हैं बंदूकों वाले एक निहत्थी लड़की से, फैले हैं हिम्मत के उजाले एक निहत्थी लड़की से। वहीं Congress नेता राहुल गांधी ने भी सरकार पर प्रहार करते हुए कहा है कि भारत चुप नहीं रहेगा। हिंदी के एक दोहे का उल्लेख करते हुए राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि भारत चुप नहीं रहेगा। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि इक्कीस साल की disha ravi को गिरफ्तार करना लोकतंत्र पर एक हमला है। हमारे किसानों का समर्थन करना कोई अपराध नहीं है। जबकि aam aadmi party के नेता राघव चड्ढा ने कहा, उन्नीस सौ सत्तर की दशक की याद दिलाते हैं, आपातकाल के बारे में बात करके Congress पार्टी को घेरते हैं। आज वही लोग देश को अघोषित आपातकाल की ओर ले जा रहे हैं।
जो बात बात पर उन्नीस सौ सत्तर के दशक की याद दिलाते हैं, आपातकाल की बात करके Congress पार्टी को घेरने की कोशिश करते हैं, आज वो लोग उसी हिसाब से एक अघोषित आपातकाल की ओर इस देश को ले जा रहे हैं। मैं उन लोगों से पूछना चाहूंगा कि आप कड़े शब्दों में सत्तर के दशक में लगाई गई इमरजेंसी की तो कड़ी निंदा करते हैं, लेकिन आज आप इक्कीस साल के बच्चों को पुलिस भेजकर दूसरे राज्य से बिना ट्रांजिट रिमांड लिए, बिना कानूनी प्रक्रिया का पालन करे उन्हें जेल में बंद कर देते हैं। ये कहां का इंसाफ है? अगर ये आपातकाल नहीं है तो फिर क्या है आपातकाल?
जबकि हरियाणा के गृह मंत्री anil vij ने सख्त रुख अपनाते हुए कहा कि जो कोई भी अपने दिमाग में राष्ट्रवाद विरोधी बीज बोता है उसे पूरी तरह से नष्ट कर दिया जाना चाहिए, चाहे वह disha ravi हो या कोई और। बहरहाल दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने pro Khalistani group poetic justice foundation और उसके सक्रिय सदस्यों की पहचान करने और डिलीट किए गए व्हाट्सएप ग्रुप को फिर से रिकवर करने के लिए अदालत से इक्कीस वर्षीय जलवायु कार्यकर्ता disha ravi की पाँच दिन की हिरासत ली है। इसके अलावा टूल के दस्तावेज मामले में दो और कार्यकर्ताओं की भूमिका सवालों के घेरे में है। इसे लेकर पेशे से मुंबई की एक वकील निकिता जैकब और शांतनु के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किए गए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, खबर IANS.
Congress के महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा सोमवार को बिजनौर में किसान महापंचायत में पहुंची। वहां पर उन्होंने किसानों को संबोधित किया और वहां पर उन्होंने मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा। किसानों और गन्ना बकाया को लेकर उन्होंने मोदी सरकार को कटघरे में भी खड़ा किया और कई आरोप भी लगाए। देखिए पूरी रिपोर्ट और जाने क्या कहा प्रियंका गांधी ने।
Congress महासचिव प्रियंका गांधी सोमवार को बिजनौर महापंचायत में शामिल हुई और जमकर मोदी सरकार पर हमला बोला। बिजनौर में किसान महापंचायत को संबोधित करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में दो बार जनता ने भरोसा जताया, क्योंकि उनसे जनता को कुछ उम्मीदें थी कि उनके लिए काम करेंगे नरेंद्र मोदी, लेकिन मोदी सरकार ने जनता के भले के लिए कुछ नहीं किया। गन्ने के रेट पर प्रियंका गांधी ने कहा कि दो हज़ार सत्रह से गन्ने के दाम नहीं बढ़े, मोदी ने किसानों का बकाया पूरा नहीं किया, लेकिन अपने लिए सोलह हजार करोड़ के हवाई जहाज खरीद लिए हैं। Congress नेता प्रियंका गांधी ने कहा कि मोदी सरकार जो नए कानून लाई है उससे जमाखोरी बढ़ेगी।
तो कभी कभी मन में आता है कि आज के प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी को दो दो बार जनता ने क्यों जिताया? इसीलिए जिताया होगा कि मन में उम्मीद रही होगी, कुछ भरोसा रहा होगा उनमें कि वो आपके लिए काम करेंगे। क्या आपकी कमाई दुगनी हुई है? क्या गन्ने का दाम दो हज़ार सत्रह से बढ़ा है? आप सब गन्ने के किसान हैं। आज भी जो निर्णय लिया है सरकार ने, क्या गन्ने का दाम बढ़ाया है इन्होंने? आपका बकाया कितना है? आपको मालूम होगा कि यूपी के किसानों का, गन्ने किसानों का दस हजार करोड़ रुपया बकाया है, और अगर पूरे देश भर के गन्ने का बकाया देखा जाए तो पंद्रह हजार हजार करोड़ का है। अब आप सोच सकते हैं कि ये ऐसे प्रधानमंत्री हैं कि आपका बकाया आज तक पूरा नहीं किया, लेकिन अपने लिए दुनिया में भ्रमण करने के लिए इन्होंने दो हवाई जहाज खरीदे हैं। दो हवाई जहाजों की कीमत आप जानते हैं क्या है? कितनी है कीमत? इन दो हवाई जहाजों की कीमत सोलह हजार करोड़ रुपए है।
Congress नेता प्रियंका गांधी ने ये भी कहा कि जो किसान अस्सी दिनों से दिल्ली के बॉर्डर्स पर बैठे हैं, प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि नए कानून उन किसानों की भलाई के लिए हैं, लेकिन जब किसान ये मांग कर रहे हैं कि उन्हें ये कानून मंजूर नहीं, तो वापस क्यों नहीं ले लेते उन कानूनों को? क्या किसानों को नहीं पता उनका भला किसमें है? प्रियंका ने वार किया कि नए कानून से सिर्फ उद्योगपतियों का भला होगा और किसानों की कहीं पर नहीं सुनी जाएगी।
इस कानून के जरिए बड़े बड़े खरबपति, बड़े बड़े उद्योगपति कितना भी आपसे सामान खरीद सकते हैं और कितनी कितना भी सामान जमा कर सकते हैं। कोई रोक नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है। इसका मतलब ये है कि उनकी पूरी तरह से मनमर्जी चलेगी। जब वो जमा करना चाहेंगे करेंगे, जब वो आपको कहना चाहेंगे कि अब हम खरीद नहीं सकते तो कहेंगे, जब आपको कहना चाहेंगे कि आज ये दाम नहीं मिलेगा, आज हम आपको कम दाम देंगे, तो वो भी कर सकते हैं। आप दुनिया घूम सके, बड़े बड़े हवाई जहाज खरीदिए अपने लिए आपने, लेकिन आप उन किसानों की सुनवाई करने के लिए नहीं जा पाए। उल्टा क्या किया आपने? संसद में खड़े होकर मजाक उड़ाया। उन्हीं किसानों को आपने एक नया नाम दिया, आंदोलनजीवी, परिजीवी। परिजीवी होता क्या है आप सब जानते हैं, सब किसान हैं। आपका अपमान किया भरे संसद में, हंसते हुए आपका अपमान किया। तो दो हज़ार जो दो सौ पंद्रह किसान शहीद हुए हैं, उनमें से एक पच्चीस साल का लड़का, मैं कुछ ही दिनों पहले रामपुर गई, उसके अंतिम अरदास में इतना दुख हुआ, मैं क्या बताऊं उस परिवार से मिलकर। एक पच्चीस साल का बच्चा, उस परिवार को लगता है कि उसे गोली मार दी गई, वह शहीद हुआ। उसकी मां मेरे पास बैठी थी, पूरे समय कुछ बोली नहीं, आंखों में आंसू थे, और आप संसद में खड़े होकर मजाक उड़ा रहे हैं, आप परिजीवी कह रहे हैं, आपके मंत्री देशद्रोही कह रहे हैं। इसका मतलब है आप पहचान नहीं पाए, मोदी जी पहचान नहीं पाए।
प्रियंका गांधी ने इस बात पर भी तंज कसा कि आप सभी को पता है प्रधानमंत्री ने ऐसा कोई देश नहीं छोड़ा जहां वो नहीं गए हों, लेकिन दिल्ली में अपने घर से कुछ ही दूरी पर देश का किसान आंदोलन कर रहा है, उनसे मिलने पीएम मोदी कभी नहीं पहुंचे। प्रियंका ने अपने संबोधन में ये भी कहा कि मोदी ने किसानों का मजाक उड़ाया, उन्हें आंदोलनजीवी परजीवी बताया। प्रियंका ने कहा कि मोदी जी देशभक्त और देशद्रोही में फर्क नहीं पहचान पाए। अपने भाषण के अंत में प्रियंका गांधी ने आंदोलन में जिन किसानों की मृत्यु हुई उनके लिए दो मिनट का मौन भी रखवाया। ब्यूरो रिपोर्ट, खबर I A N S.
WhatsApp की नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर काफी दिनों से विवाद चल रहा है और इस विवाद के बीच सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका पर सुनवाई हुई है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने व्हाट्सएप और फेसबुक दोनों को ही नोटिस जारी किया है। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भले ही ये कंपनियां दो से तीन ट्रिलियन की हो, लेकिन लोगों के लिए उनकी निजता की कीमत इससे ज्यादा है। देखिए पूरी रिपोर्ट।
व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर काफी दिनों से विवाद चल रहा है, जहां भारत में लाखों यूजर्स ने प्राइवेट इंफॉर्मेशन के लीक होने के डर से व्हाट्सएप को अलविदा कहना शुरू किया, तो वहीं अब सुप्रीम कोर्ट ने भी फेसबुक और व्हाट्सएप पर सख्त कदम उठाना शुरू कर दिया है। व्हाट्सएप की नई पॉलिसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को सुनवाई हुई और नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर शीर्ष अदालत ने व्हाट्सएप और फेसबुक को नोटिस जारी किया है। व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी को चुनौती देने वाली एक याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को ये साफ कर दिया कि लोगों की निजता की सुरक्षा करना अदालत का कर्तव्य है। कोर्ट ने फेसबुक और व्हाट्सएप से कहा, आप दो या तीन ट्रिलियन की कंपनी होंगे, लेकिन लोग अपनी निजता की कीमत इससे ज्यादा मानते हैं और उन्हें ऐसा मानने का हक है। याचिका में बताया गया है कि यूरोप और भारत के लिए अलग पैमाने अपनाए जा रहे हैं। भारत में डेटा प्रोटेक्शन कानून बनने वाला है, उसका इंतजार किए बिना पहले व्हाट्सएप नई पॉलिसी ले आया है। आपको बता दें कि व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी का ऐलान पाँच जनवरी को हुआ था। इसके बाद से ही व्हाट्सएप यूजर काफी नाराज हैं। व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी के ऐलान के बाद से ही बड़ी संख्या में लोग दूसरे मैसेजिंग ऐप पर शिफ्ट होने लगे हैं। बहरहाल व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी को पंद्रह मई तक टाल दिया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, खबर I N S.
देश में सोमवार को पेट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार सातवें दिन भी वृद्धि दर्ज की गई है और इस वृद्धि के बाद अब कई शहरों में पेट्रोल और डीजल के दाम रिकॉर्ड हाई भी पहुंच गए हैं। इस वृद्धि के बाद राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पेट्रोल की कीमत नवासी रुपए प्रति लीटर के करीब पहुंच गई, तो वहीं मुंबई में पेट्रोल की कीमत पंचानवे रुपए छियालीस पैसे प्रति लीटर हो गई है। देखिए पूरी रिपोर्ट और जानिए किन प्रमुख शहरों में क्या है पेट्रोल और डीजल का दाम।
भारत के देशवासियों को महंगाई की जबरदस्त चोट पड़ रही है। देश में पेट्रोल डीजल की कीमतों में उछाल लगातार जारी है। ईंधन की कीमतों में लगातार सातवें दिन वृद्धि दर्ज की गई है। कीमतों में तेजी के बीच राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पेट्रोल और डीजल के दाम सोमवार को फिर बढ़ गए। पेट्रोल में छब्बीस पैसे जबकि डीजल में उनतीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई है। तेल कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के मुताबिक इस बढ़ोतरी के बाद दिल्ली में पेट्रोल अट्ठासी रुपए निन्यानबे पैसे प्रति लीटर हो गया है, जबकि डीजल उन्यासी रुपए पैंतीस पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गया है। जबकि मुंबई में पंचानबे रुपए छियालीस पैसे प्रति लीटर बिकने लगा है। और कच्चे तेल में जिस प्रकार तेजी का सिलसिला जारी है, उससे पेट्रोल और डीजल की महंगाई पर लगाम लगाने के जल्द कोई आसार नहीं दिख रहे हैं। दिल्ली में लगातार सात दिनों में पेट्रोल दो रुपए चार पैसे प्रति लीटर महंगा हो गया है, जबकि डीजल के दाम में दो रुपए बाईस पैसे प्रति लीटर की वृद्धि हुई है। तेल कंपनियों ने सोमवार को पेट्रोल के दाम में दिल्ली में छब्बीस पैसे, कोलकाता में चौबीस पैसे, मुंबई में पच्चीस पैसे जबकि चेन्नई में तेईस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की है। वहीं डीजल के दाम में दिल्ली और कोलकाता में उनतीस पैसे जबकि मुंबई में तीस पैसे और चेन्नई में अट्ठाईस पैसे प्रति लीटर का इजाफा हुआ है। इस बढ़त के बाद दिल्ली में पेट्रोल अट्ठासी रुपए निन्यानबे पैसे और डीजल उन्यासी रुपए पैंतीस पैसे प्रति लीटर हो गया है। इसी प्रकार मुंबई में पेट्रोल पंचानबे रुपए छियालीस पैसे और डीजल छियासी रुपए चौंतीस पैसे प्रति लीटर हो गया है। चेन्नई में पेट्रोल इक्यानबे रुपए उन्नीस पैसे और डीजल चौरासी रुपए चौवालीस पैसे प्रति लीटर तथा कोलकाता में पेट्रोल नब्बे रुपए पच्चीस पैसे और डीजल बयासी रुपए चौरानबे पैसे प्रति लीटर हो गया है।
एक और जहां लगातार तेल के दामों में वृद्धि देखी जा रही है, तो वहीं विपक्ष भी महंगाई को लेकर सरकार पर हमला करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रही है।
तेल की कीमतें पिछले सात दिन से लगातार बढ़ती जा रही हैं और अब शतक लगने वाला है। ये भाजपा की महंगाई की बार के अब की बार पेट्रोल डीजल सौ पार हो गया है। तेल की कीमतें महंगी करके भाजपा ने साबित कर दिया है कि भाजपा जनसेवा वाली सरकार नहीं बल्कि जेब कतरी सरकार है। पहले बजट से दो हज़ार इक्कीस में जनता के साथ दगा की, बेवफाई की और अब पेट्रोल डीजल सौ पार कर सिलेंडर पचास रुपए बढ़ाकर जनता को ठगने का काम कर रहे हैं। वित्त मंत्री से गुजारिश है, जब तक तेल की कीमतें आप कम नहीं कर सकते तब तक इस साइकिल पे सब्सिडी दे दो, क्योंकि अब चार पहिए वाले दो पहिए पे और दो पहिए वाले साइकिल पे आने वाले हैं और ये यही जनता के अच्छे दिन आए हैं। भाजपा राज में आज गाड़ी गहना बनते जा रही है, क्योंकि वो कभी कभी अब सिर्फ इस्तेमाल हो गई, जिस प्रकार पेट्रोल सौ पार हो गया है।
आपको बता दें कि देश में हर रोज पेट्रोल डीजल की कीमतें संशोधित की जाती हैं। इनकी कीमतें इंटरनेशनल क्रूड प्राइस और विदेशी मुद्रा की दरों के हिसाब से तय की जाती हैं। जानकारों की माने तो जानकार बताते हैं कि कच्चे तेल की मांग आगे बढ़ने की उम्मीदों से दाम में तेजी बनी हुई है। ब्यूरो रिपोर्ट, खबर I N S.
Delhi के बॉर्डर्स पर पिछले करीबन तीन महीने से किसानों का आंदोलन लगातार जारी है और इसी के साथ लंगर की सेवा भी लगातार जारी है। गाजीपुर बॉर्डर पर हमने देखा कि अब वहां पर मजदूर रखे गए हैं लंगर बनाने के लिए। वो वहां पर सफाई करते हैं, सब्जियां काटते हैं, बर्तन धोते हैं और उनको उनकी मेहनत के हिसाब से वहां पर दिहाड़ी भी दी जा रही है। देखें हमारी ये स्पेशल रिपोर्ट।
कृषि कानून को लेकर किसानों के आंदोलन को करीब तीन महीने होने वाले हैं और किसानों की मांग है कि इन तीनों कानूनों को रद्द किया जाए। पिछले तीन महीनों से बॉर्डरों पर डटे किसानों का लंगर भी लगातार जारी है। हजारों की संख्या में कानून का विरोध कर रहे किसान खाने पीने का भी पूरा ख्याल रख रहे हैं। एक और जहां किसानों का प्रदर्शन जारी है, तो वहीं गाजीपुर बॉर्डर पर किसान लोगों को रोजगार भी मुहैया करा रहे हैं। दरअसल यहां किसानों के खाना बनाने से लेकर बर्तन धोने तक के लिए मजदूरों को दिहाड़ी पर रखा गया है। यहाँ खाना बनाने, सब्जी काटने के लिए कई मजदूरों को रखा गया है।
इक्कीस दिसंबर को आ गया था।
अच्छा, कितने रुपए दिहाड़ी मिलती है आपको रोजाना?
जी। मेरे को पाँच सौ रुपये रोज़ दिहाड़ी मिलती है।
पाँच सौ रुपये। हिसाब हो चुका है या होना है?
नहीं, हो चुका है हमारा, ब, बकाया रह रहा है।
अच्छा, रोजाना के बेसिस पे मिलता है आपको या हफ्ते में एक बार मिलता है?
हाँ। नहीं, हफ्ते में एक बार मिलता है।
अच्छा, ठेकेदार के उसके साथ आए हो, ठेकेदार के साथ।
जी।
कितने लोगों की टीम है आप लोगों की?
हमारी चार लोगों की टीम है।
अच्छा, काम क्या करना होता है?
काम तो ये सब्जी बनाना और पूड़ी उतारना, आटा बनाना, आलू वगैरह छीलना, मिर्ची विर्ची काटना, प्याज वगैरह ये सब।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा, ये कितना रुपए दिहाड़ी मिलता है आपको?
यू पी उत्तर प्रदेश। पाँच सौ रुपये पर डे।
अच्छा, पर डे मिलता है, हर दिन मिल जाता है शाम को या?
नहीं, अभी कोई हिसाब नहीं है वैसे। मैं अभी आया हूँ यहाँ पे, आठ तारीख में आया हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, तब से कोई पैसा भी फिलहाल मिला नहीं है।
हाँ, फिलहाल कोई पैसा नहीं है।
अब कोई किसी ठेकेदार के कहने पे आए हैं या अपना खुद ही आ गए हैं?
नहीं, गांव के लड़के हैं यहाँ पे तीन चार, ये गांव का है ये लड़का, एक अंदर है, ये बुआ का लड़का लगता है।
हाँ। हाँ। अच्छा, तो सभी झाड़ी पे हैं या?
हाँ, दिहाड़ी।
अच्छा अच्छा।
किसी मजदूर को तीन सौ रुपये दिहाड़ी दी जा रही है तो किसी को पाँच सौ रुपये की दिहाड़ी दी जा रही है। मजदूरों का जैसा काम है उस हिसाब से उनको दिहाड़ी दी जा रही है। नौकरी की समस्या होने के चलते कोई एक महीने से वहां काम कर रहा है तो कोई पंद्रह दिनों से।
तो यहाँ कितने वक्त से हैं?
हमें तो करीब करीब एक महीना हो गया।
अच्छा, तो कितना रुपया मिल जाता है एक दिन का आपको?
तीन सौ रुपये झाड़ी है। हम
तीन सौ रुपये दिहाड़ी, जिसमें क्या क्या करना होता है?
हमें यही सब्जी काट पीट करनी है, सब्जी बनानी है, बर्तन वर्तन धोने हैं, यही काम करना है।
अच्छा, तो आप लोगों का ही सारा सामान रहता है जितना ये?
हाँ हाँ।
हाँ, महीने भर से हैं।
जी।
तो पैसे रोजाना मिलते हैं या महीने में?
नहीं नहीं, इसमें हमारा ठेकेदार है, वो अपने आप पेमेंट करके ले जाता है।
कितने मतलब लोग हैं आपकी टीम में?
हाँ, आठ।
आठ लोग हैं, सभी की सेम दिहाड़ी है तीन सौ रुपये।
हाँ जी।
आपको कितने रुपए मिलते हैं?
मुझे मिलते पाँच सौ रुपये।
अच्छा, एक दिन का। कितने दिन से हैं यहाँ पे?
मैं पंद्रह दिन से हूँ।
पंद्रह दिन से। तो आप लोग रोजगार के लिए यहाँ पर, आपको रोजगार अच्छा मिल रहा है?
रोजगार के लिए तो छोड़ के आए यहाँ पर अपना वो
अच्छा, वहाँ पर रोजगार नहीं था जहाँ आप काम कर रहे?
हाँ, रोजगार है, खेती बाड़ी है अपनी, सब कुछ,
है, रोजगार नहीं है हम।
अच्छा, तो यहाँ पर जो है काम कर रहे हैं तो उसका पैसा आपको मिल रहा है।
सब काम है। हाँ जी।
बहरहाल बॉर्डर पर मौजूद किसानों ने भारी संख्या में मजदूरों को काम दिया है जिससे वो कमा सकें। आपको याद होगा जब सरकार और किसानों के बीच बातचीत का दौर चल रहा था तब भी किसानों के लिए लंगर का ही लंच आता था। ब्यूरो रिपोर्ट, खबर I N S.
फिलहाल I N S news plus bulletin में इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।